मौच पर 5 लाख रुपे जीतने का मौका और इंडिया गौट टालेंट के सेट पर सेलेब्रिटी से मिलने का मौका भी हैश्टाग मौच बना हिट हो जाओ पर विडियोज बनाओ और हिट हो जाओ नमस्कार वन इंडिया हिंदी में स्वागत है मैं हूँ राम विश्व कर्मा क्रिकेट को जिस तरह से अनसर्टेनिटी या अनिश्चिताओं का खेल कहा जाता है ठीक उसी तरह से अनिश्चिताओं से घिरे हैं पाकिस्तानी प्रधानमंत्री इमरान खान क्रिकेट जगत में खुब धमाल मचा चुके इमरान खान जब पाकिस्तान की राजनितिक पिछ पर उत्रे थे तो इस भरोसे के साथ उत्रे थे कि यहां सरकार की पारी पूरी होने तक नौट आउट रहेंगे लेकिन राजनितिकी इस पारी में वे एक बेहत कच्चे खिलाडी सावित हुए हैं उन्होंने पाकिस्तान के अडियल किस्म की सेना की कठपुतली वाली सरकार को अपने अंदाज में तो चलाना चाहा लेकिन यहां विरोधियों की यॉरकर, बाउंसर और गुगली के आगे विट्टिक ना सके प्रधानमंत्री की कुर्सी पर अब बस कुछ दिनों के महमान इमरान खान इन दिनों पूरी तरह से हताश, निराश और परेशान नजर आ रहे हैं इमरान सरकार के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाया गया है ये उनकी सरकार के लिए वो अगनी पर एमरान-खान को फिसडडी मान लिया है पाकिस्तान के सियासी गलियारों में जारी हलचल की माने तो बुधवार को ही जेनरल वाजवा और सेरा के अन्य पदाधिकारियों के साथ पीम इमरान-खान की बैठक हुई थी चर्चाओं के मताबिक उस बैठक में इमरान सरकार के ख चुरू हो चुकी है क्योंकि पाकिस्तान की सेंटरल असेंबली में सरकार के खिलाफ जो अविश्वास प्रस्ताव लाया जा रहा है वो विरोधी दल एक साथ मिलकर ला रहे हैं इसके अलावा इमरान की पार्टी तहरीके इंसाफ के सहयोगी दल भी उससे दगा करने को आमाद लायक भी समर्थन हासिल नहीं हो पाएगा इन हालात में इमरान सरकार अभी यही कोशिश कर सकती है कि वो किसी तरह से अपने इन बागी 24 सांसदों को अयोग्य करार दिलवा दे वहां के नियमों के मताबिक अगर किसी राजनितिक दल के चुने गए विधायक अपनी ही सरका के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताओं में वोट करते हैं तो उन्हें अयोग्य करार दिया जा सकता है पाकिस्तान तहरीक इनसाफ पार्टी के पास फिलहाल 155 सांसद हैं जबकि सत्ता में बने रहने के लिए उसे कम से कम 172 वोटों की जरूरत होगी ऐसे में उसके अपने सा सकता पर सवाल खड़े कर दिये हैं कि वो 25 मार्च को बच पाएगी या अपना कारिकाल पूरा करने से पहले ही गिर जाएगी अब यहाँ सवाल ये उचता है कि आखिर इमरान खान की सरकार के सामने इस तरह का संकट खड़ा कैसे हुआ दरसल पाकिस्तान में ये बात अपरत करक्ष तर से घोशित है कि वहाँ की सत्ता सेना की कठ पुतली के तोर पर काम करती है ऐसे में इस बात की चर्चा पाकिस्तान के सियासी गलियारों में खूब है कि जब सेना इमरान की नीतियों की वजह से नाराज रहने लगी तो सेना के मूट को भाबते हुए खुद इमरा पाकिस्तान के सहयोग्यों ने ही उस से दूरी बनानी शुरू कर दी और सेना के मिजास को परकते हुए विरोधी दलों ने इमरान के लिए मैजेरोटी सावित करने की चुनोती रख दी शौर्ट कट में कहें तो पाकिस्तान में सरकार चलाने के लिए इमरान वो शहूर ही के साथ